बहाली के सारे विषय पर अगर आपको ध्यान जा रहा है या आपकी जो भी सोच है, जिस कदर जांच कमेटी रिपोर्ट सौंपी और जो भी तीसरे फेज की बहाली में आर्थिक अपराध इकाई ने बेशक बेहतर काम कर रहा है और आर्थिक अपराध इकाई की रिपोर्ट के बाद सारी चीज़ें का खुलासा टीआरई वन से लेकर टीआरई टू तक और सब मामले लगभग परत दर परत खुलते जा रहे हैं, तो क्या न्याय होगा या नहीं होगा? क्योंकि इसके पहले भी आपको याद होगा कि आर्थिक अपराध इकाई ने जो रिपोर्ट सौंपी थी बिहार पुलिस चयन सेवा परिषद के जो अध्यक्ष थे एस के सिंघल, जिनको आपके पद से उनको हटा दिया गया था और लगभग साढ़े तेईस हजार पद की जो बहाली निकली थी उसमें से दस हजार पदों पर जो सीट बेचने का आरोप उनको लगाया गया था और राज्य के पूर्व डीजीपी रह चुके हैं और उनको केंद्रीय पुलिस चयन परिषद के पद से अध्यक्ष जिस, जिस पद पर वो सेवा थे, सेवा दे रहे थे, उस पद से उनको हटाया गया। और जो पेपर लीक में जब उनकी बात सामने आ रही थी तो निश्चित रूप से उनकी गिरफ्तारी अभी तक नहीं हो पाई है। तो क्या आर्थिक अपराध इकाई की रिपोर्ट को हम किस प्रकार से मान लें? आर्थिक अपराध इकाई ने बेहतर, बेहतरीन तरीके से सारी चीज़ों पर अवगत कराया है। और अब जब, जब बिहार के तीसरे फेज के बहाली का भंडाफोड़ हो चुका है, जो आरोपी है विशाल चौरसिया से लेकर विजेंद्र गुप्ता, और सबने इस बात को स्वीकार किया है कि प्रथम फेज की बहाली में भी और द्वितीय फेज की बहाली में भी प्रश्न पत्र हूबहू इसी प्रकार से लीक हुए थे। यानी कहने, कहने का मतलब है कि प्रिंटिंग प्रेस में छपने से पहले उन शिक्षा माफियाओं के हाथ में, सरगनाओं के हाथ में पेपर चला गया था और वो उसने सेटिंग के तहत लोगों से पैसे इकट्ठा किए और उसके बाद प्रश्न पत्र मुहैया कराकर लोगों को परीक्षा केंद्र पर पहुंचाने का जो जिम्मा है खुद उसका सारी चीज़ें बिल्कुल हो गई। एग्रीकल्चर का पेपर आउट होने के बाद उसने कही है, नीट का पेपर उसने आउट होने के बाद कही है। इसके पहले चौंसठवीं से लेकर उनहत्तरवीं तक सिविल सेवा के जो बीपीएससी सिविल सेवा के प्रश्न पत्र थे उसी प्रिंटिंग प्रेस में छपे, उसकी भी बात कही जा रही है। तो दो प्रमुख बिंदुओं की चर्चाएं अब इसलिए जरूरी है क्योंकि बिहार पुलिस चयन परिषद के पूर्व अध्यक्ष इसके सिंघल का अभी तक गिरफ्तारी नहीं होना और दूसरी तरफ इस मामले में जो भी मामला सामने आ रहा है, खुलकर आ रहा है, उसमें कहीं ना कहीं अभी आप तीन चार पाँच दिन का जो इनपुट देखेंगे उसमें ये बातें सामने आ रही थी कि आर्थिक अपराध इकाई की टीम कोलकाता जा रही है, वहाँ के प्रिंटिंग प्रेस से पूछताछ करेगी, परंतु कुछ अभी तक मामला सामने नहीं आ रहा है कि हुआ क्या। तो हुआ क्या या नहीं हुआ, लेकिन जो चीज़ें बताई जा रही थी, जो चीज़ें विशाल गुप्ता ने स्वीकार किया, विशाल चौरसिया ने, और सारी चीज़ें बिल्कुल उस, उसी तरह से कि बीपीएससी की बिना संलिप्तता के इस तरह के मामले नहीं हो सकते हैं। तो क्या बीपीएससी के चेयरमैन, पूर्व चेयरमैन अतुल प्रसाद और अन्य सदस्यों और कर्मचारियों से पूछताछ नहीं की जानी चाहिए थी? तो आर्थिक अपराध इकाई अभी तक किस मामले में और क्या कर रही है? मुझे लगता है कहीं लिपापोती का तो प्रयास नहीं चल रहा है, क्योंकि बिहार सरकार के कुछ मंत्रियों का भी नाम, कोचिंग इंस्टीट्यूट का नाम और कई चीज़ों का नाम सामने जब आ रहा है तो हो सके इस तरह की चीज़ें, क्योंकि जो विजेंद्र गुप्ता का बयान जिस प्रकार से चल रहा था कहीं ना कहीं वो उसमें प्लांटेड तरीके से, उसमें वो, वो जिस तरह से बोल रहा था, मुझे लग रहा था कि वो प्लांट किया हुआ है, कोई उसको कह रहा है कि तुम यही बोलो जो मैं तुम्हें कह रहा हूँ। तो सारी चीज़ें बिल्कुल अब, अब आपके संदर्भ में अब कहने की ज़रूरत है कि आर्थिक अपराध इकाई की रिपोर्ट पर या मीडिया के बंधुओं का जो सवाल है या प्रेस मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उसका भी सवाल होना चाहिए कि आर्थिक अपराध इकाई अभी तक किन किन बिंदुओं पर जांच की है। और हम तो लगातार कह रहे हैं कि 275 लोगों की जो गिरफ्तारी हुई, उन लोगों का पूरा बाजाबता पूरा लिस्ट बीपीएससी को जारी करना चाहिए कि ये ये लोग गिरफ्तार हुए हैं, ये ये इनके माता पिता का नाम, रोल नंबर, क्रमांक और किस फेज की बहाली में बैठने वाले थे। तो सब चीज़ें बिल्कुल बिल्कुल आपको खोल के रख देना चाहिए। लेकिन बीपीएससी क्या कहेगी, बीपीएससी तो खुद सारे मन मामलों के जो, जो जड़ में जो है लिख के सरगना खुद बीपीएससी खुद है। जो प्रिंटिंग प्रेस के मालिक का नाम बताना, पासवर्ड बताना, क्वेश्चन मुहैया कराना, सब चीज़ें तो कुकरे सिद्ध हो चुकी है। तो अब छियासठवीं पेपर लीक हुआ, सड़सठवीं पेपर लीक हुआ, उसके पहले सारी चीज़ें हो गई। तो मैं बिंदु, दो प्रमुख बिंदु की चर्चा करूंगा कि क्या शिक्षा माफियाओं को और सरगनाओं को बचाने का प्रयास राज्य सरकार की तरफ से चल रहा है या आर्थिक अपराध इकाई उस बिंदु तक पहुंच गई है, उसे हिम्मत नहीं हो पा रही है कि उन सारे बिंदुओं की जांच करे, या राज्य सरकार के कुछ लोगों का नाम इसमें आ रहा है तो अपने कदम पीछे की तरफ खींच रही है। तो सारी चीज़ें बिल्कुल अब हम लोग ये भी मानकर चल रहे हैं कि आर्थिक अपराध इकाई क्या कर रही है, लेकिन इतना जरूर है कि टी आर ई वन से लेकर टी आर ई टू तक जो बीपीएससी के पूर्व चेयरमैन की संलिप्तता है या नहीं है, उनकी भूमिका की जांच होनी चाहिए, क्योंकि मेरा मानना है कि उनके रहते ही सारे मामलों का खुलासा हुआ और उनके रहते हुए सब चीज़ें घोटाले के तौर पर सामने आई है। तो अब किसी भी चीज़ से इनकार नहीं किया जा सकता कि बीपीएससी के पूर्व चेयरमैन अतुल प्रसाद की संलिप्तता नहीं है। उनके बिना दस्तखत के, उनके बिना सिग्नेचर के आप प्रिंटिंग प्रेस में क्वेश्चन छपने नहीं जा सकते। जो ब्लैक लिस्टेड कंपनी है उसी को जिम्मा दिया गया, उसी को ठेका दिया गया। तो सारी चीज़ें बिल्कुल अब आपके सामने है। और अब आर्थिक अपराध इकाई कैसे काम कर रही है, इसके सिंगल से लेकर अतुल प्रसाद की जांच क्यों नहीं कर रही है और इसमें किन किन लोगों की संलिप्तता है, भूमिका है, सबकी जांच होनी चाहिए। हम इंतजार कर रहे हैं आर्थिक अपराध इकाई की उस रिपोर्ट का। इस रिपोर्ट के हवाले से कई मामले खुलासे अब बिल्कुल आगे की तरफ आएंगे, परंतु अभी तक मामले में कोई दो तीन दिन से अंदर कोई विशेष इनपुट नहीं मिला है, कोई लीड नहीं मिला है, कोई जानकारी नहीं मिल रही है। तो जाहिर सी बात है कि अशिक्षक अभ्यर्थी के मन में कहीं ना कहीं वो सवाल है कि जो सवाल है वो सवाल ये कि क्या पहले की तरह जो माते ठंडे बस्ते में डाल दी गई है या उसको कहीं ना कहीं चादर उठाने का काम किया जा रहा है। तो आर्थिक अपराध के, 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 के रिपोर्ट का इंतजार हम लोग कर रहे हैं। और इस मामले में बीपीएससी के को बीपीएससी के पूर्व अध्यक्ष से लेकर और सदस्य और कर्मचारियों से पूछताछ किया जाना बहुत जरूरी है। इस सारे मामलों पर हम आर्थिक अपराध इकाई से आग्रह करते हैं कि सारे मामलों की जांच करें, तभी दूध का दूध और पानी का पानी साफ होगा, नहीं तो इसी प्रकार से मामले को मटियामेट कर दिया जाएगा और उसको खत्म करने का प्रयास किया जाएगा साथियों। लेकिन इतना जरूर है कि हम लोग इंतजार कर रहे हैं, अगर नहीं होगा तो हम लोग एकजुट होकर अपने आंदोलन को तेज करेंगे। ठीक है साथियों, धन्यवाद, जय हिंद।